नमस्कार दोस्तों, Nitu'skitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ में पालक की रेसिपी शेयर करेंगे। पालक की भजिया, पालक का सब्जी, पालक का कोफ्ता आपने बहुत बार बनाया होगा और palak paneer भी आपने बनाया होगा। पालक की जो रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ ना, इस रेसिपी को आपने ट्राई नहीं किया होगा, तो रेसिपी में एंड तक बने रहें और रेसिपी का एंजॉय करें। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर ये देखिए मैंने जो है देसी पालक लिए हैं, ये छोटे वाले पालक हैं। ये देखिए सारे पालक को हमने अच्छी तरीके से साफ़ कर दिया है और इसे साफ़ करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें बहुत सारे धूल मिट्टी होती है। यहाँ पर थोड़ी सी हमने हरी मिर्ची भी लिया है। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ सबसे पहले मिक्सी के जार लेंगे और जो हमने पालक धुल कर रखा हुआ है इसे हम इसमें डाल देंगे। अगर आप लोग न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हो सके तो एक छोटा सा लाइक भी कर दीजिएगा। यहाँ पर ये देखिए मैंने इसमें मिर्ची भी डाल दिया है। मिर्ची मैंने पाँच लिया है, आप चाहे तो थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए मैंने पनीर लिया है, जिसे आवश्यकता के अनुसार हम यहाँ छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। तो यहाँ हम palak paneer की सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं, वीडियो में एंड तक बने रहें। यहाँ पर हमने डाल दिया वन फोर चम्मच चाट मसाला, वन फोर चम्मच काली मिर्च का पाउडर, वन फोर चम्मच डालेंगे यहाँ पर तीखी वाली लाल मिर्ची। तीखा अपने स्वाद के अनुसार आप रखिए, जितना भी आप कम ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। यहाँ पर ये देखिए अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट लिया है। आप यहाँ पर ताज़े अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट भी कूट कर इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छी तरीके से हम सारी चीज़ों को मिला देंगे और मिलाने के बाद इसे हम रख देते हैं साइड में और पालक को पीस करके हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए हमने पालक जो है पीस करके तैयार कर लिया है और इसे रख देते हैं साइड में। ये देखिए यहाँ पर पैन चढ़ा दिया है, पैन में डाल दिया है सरसों का तेल। आप यहाँ पर घी तेल जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम मसाले लगे हुए पनीर को इसमें डालेंगे। आप पनीर की क्वांटिटी को बढ़ा घटा सकते हैं जितना भी आप बनाना चाहते हैं, या फिर आप कच्चे पनीर से भी इसको बना सकते हैं। इस रेसिपी को रेसिपी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगेगा। तो ये भी देखिए पनीर को अच्छी तरीके से हम एक एक बार पलट देंगे और इसे गोल्डन जो है क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं पनीर हमारा क्रिस्पी फ्राई हो चुका है। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब बचे हुए तेल में हम थोड़ी सी डालेंगे यहाँ पर आधा चम्मच जितना अजवाइन। आप ना यहाँ पर जीरा भी डाल सकते हो अपने टेस्ट अकॉर्डिंग, पर अजवाइन से इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा अजवाइन को हम अच्छे से लाल हो जाने देंगे और डालेंगे इसमें थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्ची। अजवाइन का सेवन ठंड में ज़रूर करना चाहिए, इससे पेट का डाइजेशन बहुत अच्छा रहता है। यहाँ पर ये देखो पालक जो पीस करके रखा है इसे इसमें मिला दिया है। अब इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। तो अच्छी तरीके से इसे हम मिला करके इसमें हम अच्छा सा बॉयल लेंगे। तो सबसे पहले इसमें डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ी सी यहाँ पर अदरक लहसुन मिर्ची का सॉरी अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छे से मिला देते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर ताज़े भी लहसुन अदरक भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे तरीके से ये देखिए बॉयल होने देंगे ताकि जो पालक का कच्चेपन है ना वो अच्छे तरीके से इसमें।
इसमें पालक का कच्चापन ना रहे। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छी तरीके से ये बॉयल हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे एक कटोरी यहाँ पर लिया है चावल का आटा। तो यहाँ पर ये बड़ी कटोरी है, लेकिन लिया है हमने यहाँ पर छोटी एक कटोरी चावल का आटा। तो अगर चावल का आटा आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर सूजी भी इसमें डाल सकते हैं। अब अच्छी तरीके से हम इसमें मिलाएंगे इसमें, ताकि कोई भी गुलटियाँ न रहे और इसे अच्छी तरीके से पकाना है आपको। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा जो चावल का आटा है कितनी अच्छी तरीके से पक के तैयार हो गया है और डो के फॉर्म में ये देखिए आ गया है। तो अब इसे हम निकालेंगे एक थाली में। इससे पहले गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे थाली में निकाल लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए थाली में इसे निकाल लिया है। अब इसे हम थोड़ा सा पहले अब इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद तब इसमें हम काम करेंगे। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं ये ठंडा हो चुका है जब, और हल्का सा ये गुनगुना ही है अभी। और तभी हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरीके से ना मसलना है। मसल करके तब इसे हम अच्छी तरीके से जो हल्की फुल्की गुलटियाँ होंगी ना वो अच्छी तरीके से इसमें समाप्त हो जाएंगी। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले थोड़ा सा सरसों का तेल लेंगे और सरसों का तेल हाथों में लगा करके इसे हम अच्छी तरीके से फिर से एक बार जो है मसल लेंगे। अब यहाँ पर डाल देंगे एक बड़ी प्याज जिसे मैंने जो है बारीक काट करके इसमें डाल देंगे और प्याज को अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देंगे। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा इसे रख देंगे साइड में। यहाँ पर ये कटोरी में ये देखिए मैंने लिया है चार चम्मच कॉर्नफ्लोर और डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच डाल देंगे इसमें मैगी का मैजिक मसाला। यहाँ अपना फ्लेवर आप भी कोई भी मसाले का दे सकते हैं, जो भी मसाला आप खाना पसंद करते हैं, या तो आप इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और ये देखिए अच्छे तरीके से इसे घोल करके स्लरी को हम तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर अपने बैटर को हम देख लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए ये और भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। तब इसमें हम हाथों में ये देखिए इस तरीके से इसका छोटा-छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसे इस तरीके से गोल शेप देते हुए इसे एक कटोरी का शेप हम देंगे। आप इसमें मनपसंद शेप भी दे सकते हैं। ये देखिए हाथों में हल्का सा बस तेल लगा करके इस तरीके से इसको हम एक कटोरी बना लेंगे और इसमें हम जो पनीर को फ्राई करके रखे हैं इसे हम इसमें फिल कर देंगे। और ये देखिए चारों तरफ से इसे अच्छी तरीके से बंद कर देना है ताकि बिल्कुल भी जब इसको फ्राई करें तो ये बिल्कुल भी बाहर ना निकले। अब इसे ये देखिए चिकना कर लेना है और चाहे तो इसे गोल शेप में भी दे सकते हैं या फिर हमारे तरह इस नाश्ते को आप बना करके तैयार कर सकते हैं। देखने में जितना ज़्यादा ये यूनिक लग रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा ये स्वाददार और बहुत ही ज़्यादा ये डिलीशियस बनता है। तो एक बार आप लोग ट्राई करिए और मेहमान आए तब भी आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना इसका शेप। तो चलिए सारे को बना करके हम पहले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो नाश्ता है ये बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए इसे फ्राई करने के प्रोसेस पे चलते हैं।
तो यहाँ पर पैन को चढ़ा दिया है, जैसे ही पैन गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे कुकिंग ऑयल और जो हमने नाश्ता बनाकर रखा है इसे स्लरी में डिप करके हम इसमें डाल देंगे। आँच का आप यहाँ पर पूरा ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको हाई टू मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई करना है। लो फ्लेम में इसे फ्राई नहीं कीजिएगा, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएंगे। और जैसे ही अच्छे से ये फ्राई हो जाएंगे तब इसका हम साइड को चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये फ्राई हो रहा है। तो ये देखिए इसकी साइड को हम धीरे-धीरे करके हम इसका जो है साइड चेंज कर देंगे और दोनों तरफ से हमें इसे फ्राई करना है और इसे क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई करना है। और आप लोगों को आज की रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और ऐसी बहुत सारी नाश्ते की रेसिपी है जो कि हमारे चैनल में पहले से अपलोड है, आप लोग वहां से जा कर के विज़िट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा नाश्ता बहुत अच्छी तरीके से अब फ्राई हो चुका है। तो चलिए हम इसे नाश्ते को निकाल लेते हैं और बाकी का भी नाश्ता हम फ्राई कर लेंगे इसी तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे हम सर्व करके दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसे हमने सर्व कर दिया है। ये इतना क्रिस्पी बना हुआ है, इतना ज़्यादा डिलीशियस बना हुआ है कि आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। इसके लिए आपको कोई चटनी वगैरह की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप चाहे तो इसे चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ पर ये देखिए मैंने इसे सॉस के साथ में सर्व किया है, क्योंकि हमारे यहाँ तो बच्चे ज़्यादातर सॉस ही खाते हैं और मुझे तो बस ये ऐसे ही पसंद है। तो देख सकते हैं ना, जैसे ही इससे पनीर का बाइट आता है ना तो बहुत ही ज़्यादा मज़े की लगता है ये नाश्ता। तो एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर करें। तो आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कम सामान से इस नाश्ते को आप बना करके तैयार कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इसे फैला दीजिएगा ताकि और लोग भी इस रेसिपी को पूरा पूरा एंजॉय कर पाएँ। तो नाश्ता देखकर आ रहा है न मुँह में पानी। तो दोस्तों इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा कर दीजिए अपने फैमिली मेम्बर में शेयर और फटाफट बना डालिए इस नाश्ते को। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए thanks for watching.